हाँ तो ही मेरे दोस्तों और क्या लेत्जक्त अपनी बढ़िए तो बस तर्णा अपन को ऐसी बढ़िया रेना है और पढ़ते रहना है काम क्या है खाना पीना और पढ़ना इसके लघा वोकई काम हही नहीं अपना वह ऐसी मसत रेना आ इसोना काम करते रहे हैं रखान किसकी बात कर रहे थैं बुद्धिजम के बात कर रहे हैं कि बुद्धिचिनगे बाद करेंगे बुद्ध की टीचिंग के बारे में ह viewer JASON今 कौन ने कौन कstop की की कि बारे में बात करेंगे कि इन्होंने कौन-कौन से टीचिंग दिये थे, क्या-क्या इन्होंने बताये था सबसे पहदी अपन बात करेंगे कि इन्होंने चार नोबल टुत बताये थे चार परमतत्व बताये थे, चार नोबल टुत बताये थे इन्होंने वो क्या-क्या थे एक बार यह ऐसे बैटे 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 इनों Tuni से बोला कि कोई तो जानता है इस दुनिया में दुख ही दुख है तो वह हसता है और हसके बोलता है कि हाँ सर्फ मैं जानता हूं और ये चीज तो मेरे को जब मैं छोटाँ तो तभी पता लगग़ता बात-बात पर कोई आता तो टपली मार जाता हुआ। तो यह चीज तो मेरे को पहले से पताएगी पर जीवन में दुखी दुख है। इसमें नई चीज क्या है। तो बगवान बुद्ध बोलते हैं कि मैं मजात नहीं कर रहा। मैं को पताएगी इस जीवन में दुखी दुख है लेकिन इस दुख का एक कारण है। तो इनके रिश्चे बोलते हैं कि हाँ सर अब आया पूनते पर अब बताओ कारण क्या है इस दुख का। तो इन्होंने बताया कि जीवन में दुखी दुख है. Life is full of sorrow। और इस दुख का कारन है ignorance और ये जो दुख है इसको खतम करने के लिए एक पात बनाया है एक मार्ग है जिसको बोलते है अश्टांगिक मार्ग क्या है अगर आपको दुख से पूरा का पूरा चुट्टी चानी है दुख को पूरा खतम करना है तो आपको अस्टांगी मार्ग पर चलना पड़ेगा तब जाके इस जिन्दगी में जिता भी दुख है वो दुख खतम होएगा तो इन्होंने चार नोबल टुथ बताए जब ग्यान की प्राप्ती तो उन्होंने अपकी पहली सिक्षा जो दी वो यह दी कि इन्होंने चार नोबल टुथ बताए जिसमें यह बोला कि इस दुन्या में दुख ही दुख है और इस दुख का कारण है इंग्नोरेंस और इस चीज के लिए एक पात बनाया जिस पात को मार्ग है जिसको मार्ग को बोलते है अस्टांगिग मार्ग एट फोल्ड पात और ये जो दुख है दुख सकता है किस से निर्वान से जब आपको निर्वान की प्राफ्टी होगी जब ये दुख जो है ये खतम हो जाएगा और इस दुख को खतम करने के लिए एक मार्ग बनाया है जिसका नाम है एट फोल्ड पात मतब अस्टांगिग मार्ग यह होते हैं इन्होंने चार नोबल टुथ दिये दूसरा है प्रतित्ते समुत्पाद प्रतित्ते समुत्पाद बे इन्होंने बोला है कि इस दिस एग्जिस्ट देन देट एग्जिस्ट आज ये हो रहा है तो इसके पीछे कोई न कोई कारण है आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं कि इसके पीछे कोई न कोई कारण है तो इन्होंने बोला है कि कोई भी चीज इस धर्ती पे घटित होती है तो उसके पीछे कारण होता है कार्रे कारण होता है हर चीज के पीछे आज अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो इसके पीछे कारण है इन्होंने ये बोला है कि सिक्षा बाटने से बढ़ती है इन्हों ने ये बता है कि यह जो त्योरी है कि इस पे बेश्ट है, इफेक्ट ऑब बुद्धिजब मतलब dependent opinion पर कि इस कोई भी चीज जो दुन्या में घटित हो रही है तो उसके पीछे कोई न कोई कारण है। तो क्या बताए उन्होंने कि दुनिया में कोई भी चीज घटित होती है तो उसके पीछे कोई कारण होता है और इनके according Lord Buddha के according तौरों का कारण अपन ने पताई लग जया कि दुख का कारण जो है वो है ignorance और ये जो है ये जो चीज है दुख का कारण ignorance है ये चीज उन्होंने explain करी है द्वदेश निधन चक्र में इसमें explain करें द्वदश निदन चक्र में और इन्होंने ये बताया है मतलब प्रतित्य समुद्वाद जेता प्याराद में शब्द है ये प्रतित्य समुद्वाद इसका मतलब इसका मतलब ये है कि if this exists then that exists मतलब इस धर्ती पे कोई भी चीज घटित हो रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई एक कारण होता है कोई भी चीज बिना कारण वश कभी भी घटित नहीं होती आज मैं आपको पढ़ाता हूँ तो मेरे पढ़ाने के पीछे कारण ये है कि वो मैं आपको निए बताओ इसलिए आपको ज्यादा नौलेज गेन करनी है, ये कारण आपको कई डगी जाके पर नौपरी लगना है, दूसरा कारण आप मेरे पढ़ानी से लेके आपके पढ़ने तक के पीछे एक कारण है, इसलिए इन्होंने बोला है करतित्य समुद्पाद का मतलब ये है कि इस पर कोई भी चीज घटित होती है, तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है, तो प्रातित्य समुद्पाद ये अब इन्होंने जो पहले चार नौबल सकते जो दिये, नौबल पृत जो दिये थे, उन्हों बोला था कि अगर आपको दुख खतम करना है, तो उसके लिए मार्ग बनाया गया है, उस मार्ग का नाम है, अस्टांगिक मार्ग, तो अस्टांगिक मार्ग के बारे में अपन बात करें, तो इन्होंने ये बोला है, कि आपको अगर दुख से चुटकारा चीए, अगर आपको अपना दुख पूरा खतम करना है, के सेशन और सोरो, तो आ एक एक्षन आपको कर्मानित मतलब। सम्यक करम यह पंचे से करना है आपने करम अच्छे से करने राइट एक्षन राइट लाइलिवूड आपको अच्छे से रहना है राइट एफट आपको अच्छी जगे पर अपने एफट लगा निbook की बुरी जगे पर Mindfulness आपको दिमाग से हर चीज में दिमाग से काम लेना है और Right Meditation मतलब समादी वो उस ताइम पे Right Meditation हो जाएगी अगर आप ये Eightfold बात जो है घोतम बुद्ध के बगवान बुद्ध के अगर इन पे चलते हो तो आपकी जिन्दगी में जितने भी दुख है उनका निर्वान हो जाएगा मतलब उन दुखों से आपको मुक्ति मिल जाएगी तो क्या बताए इन्होंने Right View, Right Intention, Right Speech, Right Action, Right Livelihood, Right Effort, Right Mindfulness and Right Meditation ये Eightfold Path है जिसके उपर अगर आप चलोगे तो आपको दुखों से चुटकारा मिल जाएगा तो ये क्या बताए इन्होंने अपने तीसरे टीचिंग में दिये है Eightfold Path इन्होंने अपनी चौती टीचिंग में बता है अनित्तेवाज ये शनिकवाज इसमें ये ये मानते हैं गौतम बुद्ध जो है भगवान बुद्ध ये कहते हैं कि इस धर्ती पर कोई भी चीज जो है वो पर्मानेंट नहीं है हर चीज टेंपररी है हाँ पे अब आप बोलो कें कि नहीं permanent है सारी पेड़ पोदे हैं इस सब पर्मानेच है लेकिन ऐसा नहीं है इन पेड़ पोदों में भी हर शन changes हो रहे है ये कोई भी चीज इस धर्ती पे है वो permanent नहीं है इनसान तक इस धर्ती पे permanent नहीं है आज एका जनम होता है तो उसी की जगे दूसरे की मृत्ती होती है तब दूसरे का जनम होता है तो आज एक आदमी मरता है दूसरा जनम लेता है तो वो आदमी अगर पर्मानेंट होता तो वो आदमी भी जिंदा रहता और जनम होने वाला भी का भी जनम होता इसलिए कौतम बुद्ध ये बोलते हैं कि इस दर्टी पे कोई भी चीज जो है वो पर्मानेक्ट नहीं है सब टेंपररी है इसलिए हिनोंने एक एग्जम्पल भी जिया है इस चीज को लेके कि अगर आप कोई नदी पे नाने जाते हो तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आप उस नदी में जड़ दुटकी लगा रहे हो तो निकलने के बाद वापस उसी नदी में ना जाओगे आप एक नदी में नाने जाओगे उसके बार में वापस उसमें डुक्की लगाओगे ता आप उसी नदी में नहीं ना रहे हो दूसरी नदी में ना रहे हो लेकिन ये बात आपके समझ में नहीं आई होगी कि दूसरी नदी में कैसे नारे बही जाए गए तो उसी नदी में न आप नहीं ना सकते, क्योंकि जिस जल भाव में आप उस ताइम पर नाय हो, ना के निकले हो, निकलने के बाद वो भाव तो बह गया, दूसरा भाव आ गया, नाया भाव में आप ना रहे, इसलिए गौतम बुद्ध ये कहते हैं कि इस धर्ती पे कोई भी चीज जो है पर्मान नहीं है आप इसमें गौतम बुद्ध क्या बोलते हैं कि existence जो है all thing in the world में वो temporary है, nothing is permanent in universe, universe में कोई भी चीज पर्मानेंट नहीं है और हर object temporary है, उसी चीज को बोलते है, हनिक्ते और शनिकवार, इसलिए गौतम बुद्ध ने एक example दिया है कि nobody can walk in one river on two times, दो बार एक आदम एक ही नदी में नहीं ना सकता, जैसे आप खाना हाते हो, आपकी मम्मील गरम गरम लो रोटी लाई, दो मिनिट बार वो रोटी ठंडी हो जाती है, मतलब वो चीज पर्मानेंट नहीं है, वो चीज टेंपरेरी हर शन आपकी body में भी changes हो रहे हैं, आज मेरा जो चेहरा है वो हर शन बदल रहा है, लेकिन जो मेरे को regular देखता है उनको पतल नहीं लगेगा, जो मेरे को सालो साल तक जिनोंने नहीं देखा, अगर मैं उनके सामें जाओंगा, तो कई सारे बोलेगें कि भही तु पतला हो गया, भही तु मोटा हो गया, तो इसलिए हर शन आपकी body में भी changes हो रहे हैं और हर शन इस धर्ती के भी changes हो रहे हैं, तो इसलिए इस धर्ती के कोई भी चीज़ जो है वो permanent नहीं है, सब temporary है, तो ये किसमें बताया गया है, आनित्यवाद या पर शनिक वाद में ये चीज़ बता ही गई है, दूसरा आता है अनात्मावाद, अनात्मावाद अनिये गोताबद जो है, वोинов बिलीव नहीं करते है, eternal soul में, मतलब वो जो है भगवाद को eternal soul जो है उन में नहीं मानते है, ये believe करते है, flow of thoughts में, तो है बहते हुए thoughts में belief करते और एक सिक्षा का भाव, जो बहर आए, उसमें今 própیں believe करते है, ये, ये मानते है कि अगर एक थौट का अगर मृत्ती होती है आपके दिमाग में कोई विचार आ रहा है अगर उस विचार के मृत्ती होती है तो उसी के जिस्ट बाद नया विचार आपके दिमाग में पन होने लग जाता है मतलब बर्थ नयने लग जाता है नया की जो वो थोट है वो आपके दिमाग में एक जनम लेने लग जाता है अनात्माबाद में ये बोलते हैं कि अगर आपका एक थोट इम्रती होती है तो उसी शन आपके दिमाग में नया थोट जो है वो जनम लेने लग जाता है तो यह हमें क्या बताया है कि इन्होंने एथर्णल सोल यह बिलीव नहीं करते, यह बिलीव करते है flow of thoughts में मतलब अगर आपके दिवात में कोई thought आ रहा है, अगर वो मर गया उसी शन आपके दिवात में नया जो thought है, वो जनम ले लेगा मतलब इसी चीज़ पो बोलते है flow of thoughts एधनल सोल यह होता है कि एक ही चीज़ पर अड़े रहें वो चीज़ पर यह बिलीव नहीं करते निर्वान जो है अटा जो है निर्वान निर्वान का मतलब है blowing out मतलब आपने यह सारी चीज़े धर्टी से देख लिए, अब आपने एक समाधी धर्ण कर लिए, मतलब आप निर्वान आपको निर्वान प्राप्थ हो गया है मतलब यह last aim है life of Buddhism का एक बुद्धिजम की बुद्धिज़ जो शिक्षा लेते हैं, उनका life का जो आखरी पढ़ाव है जो क्या है निर्वान निर्वान जो है आखरी पढ़ाव है इसमें बुद्ध यह मानते है कि बुद्ध जो है वो भगवान पर विश्वास नहीं रखते है आज अपने इंडिया में बुर्ड में पूरे बुर्ड में 70% 7% ऐसे लोग हैं जो ग्राफ है वो इतायगा कुछ पता है नि लेकिन ऐसे लोग है जो भगवान को नहीं मानते जो बुद्धिजम को फॉल्व बरते है और ये बोलते हैं कि हम जो है फ्लो अफ थॉट्स में विश्वास रखते हैं ना कि हम कोई भगवान भगवान को नहीं मानते हम मूर्थि पूज़ा नहीं करते हम जो है अपने मन के जो विचार है अपने विचार छे होंगे तो अपको अच्छा फल मिलेगा हम जो है उसमें विश्वास रखते हैं इसलिए ये बिलीफ किसमें करते हैं कर्मफल और रीबर्थ रीबर्थ च्योरी या फिर कर्मफल पर ये इश्वास रखते हैं एक टाइम ऐसा हुआ कि गौतम बुद्ध जो है जगे पे गए महाँ पे उनसे किसी ने पूछा कि निर्वान का मतलब क्या है तो आपने बुद्ध इसमाइल देखी है बुद्ध इसमाइल ऐसा ही नहीं है ऐसी कई सारी चीजे हैं जिस पर जो है गौतम बुद्ध चुक्चाप रहते थे वो सिर्व इसमाइल रहते थे उन दीजों में इसका मतलब ये है कि अगर आज आपने में से कुछ पूछा और में सिर्थे कि स्माइल दे रहा हूँ तो आपके दिमाद में आएगा कि पता बता तो कुछ है नहीं इसको कोकट बोले जा रहा है बस इसलिए अगर कोई आजमी चुट्चा प्रता तो आजमी ये समस्त है कि इस चीज के बारे में नौलेज नहीं है लेकिन जो गौतब बुद्ध थे वो गेवादी थे उनको पता सब था लेकिन वो उस चीज के बारे में बताना नहीं चारे कि वो अग्यवादी नहीं थे वो क्या नहीं थे वो अग्यवादी नहीं थे वो गियवादी थे, क्योंकि उनको पता सब था, लेकिन वो उस चीज के बारे में उस टाइन पे बोलना नहीं चाते थे, इसलिए वो सिर्फ एक इसमाइल देते थे, ऐसी कौन-कौन सी चीजे है जिनके बारे में वो सिर्फ इसमाइल देते थे, वो थे परमततु, ईश्वर, निर्वान, किसके बारे में, इसी ने पूछा कि लए प्रमतत्भ क्या है, गौतमबudj से पूछा प्रमततव क्या है, प्रमतत्भ उस टाइम और गौतमबud, जो हई वो पता नहीं सके, इसलिए वो सिर्फ इसमाइल देते है, परमतत्भ के बारे में घुचोगे कि एश्वर exist करता है यह नहीं करता तो गौतमबुद इसमें भी सिर्फ एक smile देंगे गौतमबुद से पूछो कि निर्वान क्या होता है तो उसमें भी वो कुछ नहीं बोलते हैं उसमें भी वो सिर्फ एक smile करते हैं तो यह थी teaching of बुद्धा, बुद्धा की जो teaching थी वो क्या थी? वो यह थी शे जो नहीं ने teaching दी थी वो यह थी इसमें पहले फोर्ट नोबल टुथ दिये थे जिसमें बोला था कि world is full of sorrow दुनिया में दुख ही दुख है इस दुख का कारण है ignorance, sorrow खतम हो सकता है निर्वान से और उसके एक पाथ बनाया है जिसको बोलते है अस्तांगिर मार्ग या फिर eightfold path प्रतित्य सम उत्पाद में ये बताये गया है कि इस धर्ती पे कोई भी चीज घटित होती है तो उसके पीछे कोई न कोई कारण है इसमें बताये प्रतित्य सम उत्पाद में eightfold path बताये है जिसमें right view, right intention, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness and right meditation अनित्यवाद में ये बोला है कि इस धर्ती पे कोई भी चीज जो है permanent नहीं है सब जो है temporary है आप एक ही नदी में दो बार इसनान नहीं कर सकती है एक्जांपल या ता गौतम बुद्ध ने अनातमावाद में ये बता है कि बहीं, गौतम बुद्ध जो है वो eternal soul में बिलीव नहीं करते वो बिलीव करते है flow of thoughts में मतलब कि आपके दिमार के में अगर एक thought आ रहा है, अगर उस thought की मृत्ती होरी तो उसी time पे आपके दिमार के एक नया thought जो है वो जनम ले लेता है निर्वान जो है, निर्वान में ये बताया है गौतम बुद्ध जो है वो बगवान पे बिलीव नहीं करते थे वो बिलीव करते थे flow of thoughts में इसलिए जिक इसको नहीं मानते थे बगवान को नहीं मानते थे गौतमबुद्से जब कुछ पूछ थे तो गौतमबुद्से एक स्माइल देते थे, इसका मतलब यह नहीं कि गौतमबुद्स जो अग्यवादी थे, लेकिन वह जो है इस चीज के बारें बता नहीं पाते थे, amaz encils जीतुर्ण लग उनको अग्यवादी समझते थे तो ये इच्छा है टीटिंग थी गहतम बुद्ध की जोफाज अपने पड़ी, अब अगली क्लास में अपन बुद्ध काउंसिल के बारे में पड़ेंगे, तो भई आज के लिए इतना काफी है, ओके, बाई बाई and टेक केर.